हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं सब्सक्राइब में यं आइकने तेटाइब कोने में 5 जोटाँ रुको रुको शेंगे काया है अरे अभी तो यही था गईश के साइकल तो खड़ाब नहीं हो गई तो जाके देख के आखे तो जाके देखे आखे तो जाके शेंगे जेखे वस्टें शेयरी चलो चेंगे चेंगे जाओ चेंगे करे चेंगे रुहत रुएत दो लिए क्रेंगे टो दोर दो लूमोज के वाज़ की गृज़क मैंन का फेस क॥ गरमाने ख्रेंगे एक अग्दर ख्राक्रा क्या व्ल्दर राenteटर। श्रेंगे टैतर्गे चaret्रेंगे और जय्स कर दो आउमें थेख्यृर हमृगे पर तुमने इसे क्यों किया? उस पर चिल्लाने का कॉन फाइदा नहीं उससे बहाद निकालना है एड़ी निकालो, उससे डर दग रहा है पर निकाले के से? वदे को लकडी अजय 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 समाल समाल अजय समाल के शमाल के अजय मेरे साइकल अजय तू तू पहले उपर आजय साइकल बारने के जिल्ले लेंगे आजय शंकी समाल के अजय अभी अजय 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 गुपड़ी तरह से ठूटी है यह कोपड़ी कोपड़ी आए फिर स्केलेटन भी यह अजय आजय हाँ होना तो चाहिए देखो जरा देखते हैं चीतर से असपास स्केलेटन अजय स्केलेटन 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 सही है.. Skeleton संबल के, संबल के, एक दम संबल के पुन्टी तो दायन लगता है... यह खुपड़ी इसी Skeleton के होगी? जो इस बैचारे से गुम हो गये होगी कोपड़ी गुम तो हो गही है, पर खुपड़ी और ढाचा अलग-अलग क्यों? सर हो सकता है कोई जंगली जानवर खूपडी को नोच के ले गया हूँ पुरी जिस तरह से खूपडी को तोड़ा गया है ना लगता ही किसी जंगली जानवर का काम नहीं बलकि किसी इंसान का काम है हाँ सर कि जंगली जानवर ने किया होता तो इतनी भूरी तरह तो नहीं टूटी होती और हड़ीयों पे भी कुछ ने कुछ खरोच के निशान तो होते हैं यहां तो आए नहीं सर ये पेल्विस बोन से तो ऐसा लगता है किसी औरत का ही कंकाल है आपी जीत और फिर ये कपड़ा देखो ये कपड़ा भी तो किसी औरत का ही कपड़ा लगता है फैंब्रिक तो काफी महिंगा लगता है हां है तो किसी समरिद्धगर की हो सकता है प्रॉपर्टी और परटी के लिए मार दिया गया हो इसे ये क्या है यह सैप मिला है सर इस सैप के अंदर एक मच्छर बंदे सर सैप क्या है? को पेड़ से जो चिपचिपा पदार्थ निकलता है न वो आई है पेड़ की गोंद आई है सैप लगर सर यह स्केलेटिन के मीचे कैसे आया? शायर मनने से पहले यह मच्छर लड़की को काटने के फिराक में होगा उसी समय यह सैप पेड़ से गिरा और मच्छर इसके दफन हो गया बस इसकी पसलियों में से एक पसली पर यह देखो सेमी सर्किल जैसा निशा सांके गूली चूकर गई है इस पसली को गूली मारी है इसे किसी ने बिलकुल बस गूली इसकी पसली में लगी और हड़ी को जलाती में बाहर निकल गए बड़ी अजीब बात है सर्थ कोई किसी को गूली मारने के बाद उसका गला क्यों काटे गा? अजीब बात हो एस सचिन लेकिन भई ये बात तो तुम खोनी से जाकर के पूचे क्योंकि यह तो किसी को मालूम है नहीं इसको भी मालूम नहीं जिसने भी एकिया है ना लगता है बहुत नफरत करता था इससे किसी बात का बदला लिया इसने जरूर पता चलना चाहिए सारूं कि यह कंकाल है किसका अच्छा सालूंकर साम इसके स्कल्ल इसकी खोपड़ी से चेहरा तो बनाई जा सकता है नहीं सचिन फेस को रिकांस्ट्राक करने में इन चीक बोन्स की काफी आमियत रहती है और इसका तो चीक बोन है ही नहीं इसलिए इसके फेस को रिकांस्ट्राक करना ना मुम्किन है सर फिर तो इसकी पहचान करने के लिए हमारे पास वो कपड़ा ही बचता है जो इसके लाज के पास मिला था ठीक से ना पलो एक इंच भी ना जादा होना चाहिए ना कंग बहुत फेमस डिजाइनर हुम है फ्रेडी फंकाच क्या हो रहा है है कुछ नहीं सर अच्छा हुआ सर आप लोग आगे इन से मिलिये यह बहुत बड़ी डिजाइनर है तुम क्या अपने शादी का सूट सिलवा रहे हो क्या है सर वो क्या ना कभी ने कभी तो शादी करूंगा ना सर तो एक सूट सिला लेता हूँ ऐसी हरकत रही तुम्हारी तो थोड़ा डाउट लगता है तो तो फ्रेडी शादी की अनिवर्सरी का सूट सिला रहे हो है आपको किसे पता चला अगर आपको भी कुछ बनवाना होए तो बताएए बहुत फेमर डेजाइनर हूँ मैं पुर्वी जरही ने वो खपड़ा दिखा इस कपड़े के बारे में आप कुछ बता सकती है बता सकती हूँ? ऐसी फेमर्स नहीं हूँ मैं इस कपड़े की तो मैं पूरी कुंड़ी निकाल सकती हूँ यह हन्रिट परसेंट तो गई यह एटी परसेंट कॉटन टॉंटी परसेंट नाइलन जबल स्टिक और एंशेंट डिजाइन है यह एंशेंट डिजाइन? कितना कितना पुराना है यह यह कोई six-seven months जी साथ मैंना पुराना तो एंशेंट मतलब पुरातन हो गया? हाँ, फैशन की दुनिया में तो यह एंशेंट है बाबा आदम के जमाने का और वैसे भी उस टाइम में भी इस कपड़े को जादा पसंद नी किया लोगोंने एक दम फेल था और मैं तो ऐसे कपड़े को छूती तक नहीं हूँ अच्छा तो फिर कहां कहां मिल सकता यह कपड़ा मुझे क्या पता और वैसे भी यह तो रेडी मेड है चोटी वोटी दुकान पर मिकता होगा अच्छा तो आप यह बदा सकती इस कपड़े से ज्यादतर क्या बनता था कर दी ना आपने फिर वोई बात क्या कर दी मैंने मेरी काबलियत पर आपने शक किया अब आपको तो पता ही है कि मैं कितनी फेमस डिजाइनर हूँ और यह तुम्हें इसली बता सकती हो कि इससे वन पीस ड्रेस ही बन सकती है 24-30 और कुछ देखिये, मुझे बहुत काम है आपको तो पते है कि मैं बहुत जादा यह आप बहुत फेमस हैं हाँ हम एम एक आखरी सवाद हम जानते हैं कि आप बहुत बड़ी डिजाइनर और आप ऐसे कपड़ों को हाथ भी ने लगाती पर क्या आप यह बता सकती है कि ऐसे ड्रेस और कहा मिल सकती है आपको पता है कि यह बहुत जादा लगी है अचा इस तरह के कपड़े उस टाइम पर ओनलाइन विका करते थे आप किसी भी कपड़ा बेचने ओली वेबसाइट पर जाएए वहाँ साच कर सकते है वहाँ पर आपको इसली एविलेबल होंगे अब मैं जाओ ठैंक यू राज वो कपड़े पैकर के लिए आना अभीजे दया काम करो सारी ओनलाइन साइट चेक करो देखो कौन लोग है जो ऐसे कपड़े बेचते हैं और फिर उनसे कस्टमर्स की लिस्ट भी मंगवा जिनने ऐसे कपड़े और किये थे वो लड़की उन्ही कस्टमर्स में से कोई एक है उन्ही में से कोई एक कण्फरम किया था ना ये अड्रेस है आसर ओनलाइन रिकार्ड से पता चला है कि तीस लोगों ने खरीदा था, अब सिर्फ चार बचे और उन चार मेंसे तीन नहीं है, तो बच्ची सिर्फ ये, मुझे तो पक्का यकी ने सर, यही होगी हाँ जी, क्या चाहिए आप लोगों को? आप मेन का है? काय रे, तुझे क्या मेन का में दिख रही है क्या? मेरा नम निदी है निदी, इस घर की मेड निदी? हाँ, यहां की काम वाली, बोलो, क्या चाहिए? देखो, हम लोग C.I.D. से हैं C.I.D.? मेन का मेडम को बुलाओ, जरा आईए, सर, आईए, अंदर आईए निदी, कौन है यह लोग? और गर के अंदर कैसे आगए? साब, यह हम लोग C.I.D. से हैं सरा, मेन का जी को बुलाइए, उनसे कुछ बात करनी है मेन का? जी हाँ, मेन का वो या नहीं है या नहीं है, तो का है वो? देखिए, आपने जितना पूछा, मैं आपको बदा चुका हूँ आपका उनसे रिष्टा क्या है? मेरी पत्नी है वो आई मीम पत्नी थी फिर तो आपको मालू होना चाहिए ना कि वो कहा है और कब आएंगी देखिए, मुझे उसके बारे में कुछ भी नहीं पता और मैं उसके बारे में आपकी कोई मदद नहीं कर सकता अच्छा ठीक है, आप ज़रा ये कपड़े देखिए इने पैचानते हैं आप ये तो किसी जड़की की कपड़े है मैं ऐसे नहीं पैचानता अच्छा पहले आपको ये नहीं पता कि आपकी पतनी कहा है अब उसके कपड़े भी नहीं पैचान रहें कमाल है आप वहन है मैं, मैं सेरिंग की सेक्रेट्री हूँ सेक्रेट्री गर पे या गर पे ही दबतर बना रखे आपने नहीं सर, ये तो एक डिक्टेशन के लिए यहां पे आई थी अच्छा अच्छी सर, आज सुभा से मेरी तबेद बहुत खराब थी तो मैंने से यहां गर पे बुला लिया देखिये, हमारा जानना बहुत जरूरी है इसलिए जरा दिमाग पे जो डाली और बताये मेन का कहा है और कब आएगी सर, मैं सच कह रहा हूँ, मुझे कुछ भी नहीं पता पर वैसे भी दो मेने पहले वो यहां से गाइब हो चुकी है दो मेने से गाइब है आपने पुलिस में कम्प्लेंट भी नहीं लिख वाई, क्यों? सर, मैं बताती हूँ, एक मिनिट हाँ सर, ये मेरी डाइरी के हिसाब से दो महीने पहले आपकी बीवी गाइब होई थी और आपने शर्म के मारे मिसिंग कम्प्लेंट नहीं लिखाई ताकि किसी को भी पता नचल जाए अच्छा, तो ये बात है सर, दो महीने से बीवी गाइब है और सेक्रेटरी घर पे, मुझे तो दाल में कुछ काला लग रहा है आपको याद नहीं आ रहा ना आपकी बीवी कहा है आप एक काम करिए हमारे साथ जर अब बीरो में चलिए थोड़ा समय गुजारेंगे तो आपकी याददाश वापसा जाएगा सर, वो हम कहीं जा रहे थे मैं भी चलू सर हाँ, क्यो नहीं चलिए चलिए नहीं सर, मुझे याद आ रहा है सर मैं बताता हूँ आपको बताईए सर, आपके सारे सावालों के जवाब आपको कैमपल्ड शिपिंग कंपनी में मिल जाएंगे कैमपल्ड शिपिंग कंपनी सर, उस मेरे का नाम की आउरत देना मेरा गर बसने से पहले ही उचार दिया, सर देखे, हम आपके परिशानी समझ सकते हैं लेकिन हमारा तरुन से मिलना बहुत ज़रूरी है इसलिए प्लीज बताईए तरुन कहा मिले गहा में सर, वो भी उसी दिन से गायब है जिसीन मेनी का उससे मिलने यहाँ पर आई थी इस बात को तो दो महिने हो चुके हैं तो क्या टरुन दो महिने से … हाँ सर, दो महिने हो गय बे उसका इंतिजार कर रहू हूह वो मुझसे लिलने तक नहाए सर, दो महिने से मुझसे शादी का वादा करके गया था यह दे किया सर मैं मैं बने उसके लिए गिफ लेके रखा है, सर, ताकि जब वो लोटे, मैं उसे ये गिफ दे सकूँ लेकिन, सर, मुझे ऐसे लगता है कि वो मेरे सच्चे प्यार को भूला आ चुका है, सर उसे मेरे कोई खाल ली होई नहीं है अब मैं अब मैं क्या गर होगी, सर सर मैंडम, चलिए चलो सर, में का के साथ-साथ, तरुन भी गाइब है, पिछले दो महिने से कुछ समझ भी नहीं आ रहा है, सर तरुन का फोन नंबर होगा न आपके बास जी सर है फ्रेडी, फोन नंबर लो देखो, फोन जिन्दा है क्या और अगर है, तो पता लगाओ, कहां पर है यह सर सर काफी परिशान है तरुन के इस तरह चाना गायब भुजाने से कहीं इस दीरश में में मिनका के साथ-साथ, तरुन को भी तो गायब नहीं किया हो सकता सर इस दीरश पर कड़ी नजर लखनी पड़ेगी हमसे मिनने के बाद वो बॉकलाया जरूर होगा कोई न कोई गलती तो जरूर करेगा हो जरूर कोई न कोई गलती करेगा अच्छर भाई साथ, आप बड़े आराम से अंदर छुफकर के वेटे हम, बड़े बात नहीं आज मैं भी आपको बाहर निकाल के रहूंगा ज़े कुछ भी हो जाए क्या हो आई सर आपको करता थाGO आपको आपकब से बिचारे इस मच्छर के पीजह पढ़े एक मच्छर इनसान के पीछे पढ़िकों पड़कों से बहुत परेशान करता ना कारिगा वो तो है मैने सोचाfill का आज मैंभी इस मच्छर के पीजह पढ़ी जाता हूं इतियास गवा है कि आज तक मच्छर इंसान का खून चूसता है लेकिन आज सालू के इस मच्छर का खून चूसेगा एक मच्छर इंसान को क्या बनाता है तरीका? क्या बनाता है? डेंगू का मरीज बनाता है एक मच्छर इंसान को डेंगू का मरीज बनाता है लेकिन ये मच्छर इंसान को एक कहदी बनाएगा मतलब? मतलब ये तारीका के इस मच्छर का खून शायद हमें खूनी का पता होता हैगा तरून विटा तरून दरवाज मesदा खुलो मम्मी बाहर खड़ी है मेन का भी तरून की दोस्त और शीना भी तरून की दोस्त लेगन एक ही बन गई है लाश और दुसरी रो रही है इस तरण को तो इन बातों का जवाब देना ही पड़ेगा जवाब देना ही पड़ेगा ओफ यह क्या गन? मेंका को गूली से मारा है और या तरून के घर में एक गन मिलते है और वो भी चुपा के रखी हुई सर जरून मेंका को इसी गन से मारा हूँ लेकिन सर मेंका की लाश के पास तों में कोई गोली मिली ही नहीं इतर की खुश्बू खुश्बू यहाँ पर ज्यादा है इस बैरल पर हो सकता है कि गन पर लगी हुई खुश्बू इस बैक को लग गई होगी हाँ फ्रेडी हुआ तो ऐसा ही है जिसने भी इस गन को हाथ लगा ना उसके हाथ पर इतर था उसने इस गन को ऐसे उठाया होगा तो हाथ के उपर जो इतर था बैरल पर आ गया हम लोग इस खुश्बू को डूंड सकते हैं मगर सर खुश्बू को डूंडने के किसे परफ्यूम की दुकान से ला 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 आईए आईए महरवान कोई ना परेशान शोक से लीजिए इतर की खुश्बू यहाँ देखिए आ तो गए हैं हम लेकिन हमें यहाँ इतर की जानकारी चाहिए जानकारी? अजी जनाब समझे हमारी भी लाचारी करते हैं इतर की दुकानदारी कुछ लीजेगा तब देते हैं जानकारी अरे देखिए श्रीमान हम हैं थोड़े परेशान अगर इतर की करेंगे पहचान तो बच सकती है किसी की जान वहा, वहा क्या गीद गाये आपने अच्छी रंगे जमाया आपने अजी अब आप हो गए हमारे खास तो बताईए कौन सा इतर है आपके पास यह है जनाब यह तो इतर नहीं यह तो शस्त्र है जी जान देने का अस्त्र है इससे खुश्बू तो नहीं आती हाँ, जान जरूर जाती है सुनिये इसे सुन कर देखिए और बताईए कौन सा इतर है यहाँ सुनगे श्रीमान यहाँ पे और देखिए कौन सा इतर है इसमें सुंगे, सुंगे, सुंगे आहा, हा, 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 स्थेट की खुश्बू अंगूर का जादू हवा में कुछ घुल गया है इतर आपको कहां से मिल गया है? अरे वो छोड़ो ये बताओ ये इतर रखते हो तो दिखाओ जी, ना, ना ये इतर बड़ा रहर है इसकी रखनी पड़ती बड़ी केर है इसकी प्राइस है बहुत जादा इसलिए यहां रखने का है ना कोई फाइदा कहा में लेगा ये? ये तो आपको डिस्तुबिशी बताएगा क्योंकि वो बड़ा बगीचा है मैं छोटी क्यारी हूं वो बड़ा डीलर है मैं छोटा मोठा व्यापारी हूं जी एक निर्टा पूरी ये जो है तरुन के फोन की लोकेशन है ये सारी जगा देखके बताओ कहां है आपका वो जो व्यापारी है? इस तरफ कहां दुकान है? ये तरुन कौन है? जिसकी एक गन है ये पुष्भु वाली गन ये गली नंबर आठ में डिस्टुबिटर की दुकान है नाम है उसका चहला पर दिल का है बहुत मेला त्यान रखना आद मी बड़ा गंदा है और मुझे लगता है उसका तो नंबर का तंदा है त्यान की त्यान की अरे चहला ने एक बार जबान दे दी तो काम तो अपने आप हो जाना है यॉंडेस्टेंड चिल मैं चिल आप च्छ सवाल तुमने ही सवाल आम पोचेंगे चहला से सवाल चिल मैं चिल चिल तो हम हो जाएंगे जब तुम हमारे सवाल का सही जवाब दोगे तो और अगर नहीं दिया तो हम तुम्हें बरफ की सिल्ली पर लिटा लिटा के चिल कर देंगे फ्रेडी क्यूं डरा रहो बेचारी को यह तो वैसी बता देगा यह न इसे बचानते हो हाँ सर फिल्मों में देख रहा है सर हीरो आता है गुंडे पर तांता है गोली तलाता है धाय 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 सर यह तो कॉमेडी की मूड में लग रहा है चलो अब इसे ए ट्रेजरी भी दिखा देंगे अभजीत उससे इक गं से उड़ा दो इसे सर यह क्या कह रहे आप यह टीक है सर गं तो वैसे भी इल्ली कल है इसके खून का अज़ाम हमारे उपर आएगा अभी नहीं चिल मैं चिल तुम लोग चैला को टना क्यू रहो यह बहुत गलत बात है देख अमें पता है तो इत्र के धंदे के नाम पर हतियार का नाजाइज थंदा करता है यह गं तुमारी है ना जो तरुन नहीं ली थी क्यों सर लगता ही यह इपनी आसानी से बोलने वाला नहीं है कैसे नहीं बताएगा? किसने का? जरूर पताएगा छैला? क्यों नहीं बताएगा? तो बचा मोहरत नहीं कुलाओं क्या? मैं बिनह मोहरत किताता हूं अंअ, सर यह गं तरुन ने मुझसे ली तरुन कहे है तरुन चिल men चिल भाई gård की कसम तरुन कई है ये छैला को बिलकुल नहीं पता कहसे । अगर तुम्हे पता नहीं तरुन का है तो फि läuft उसके पस गन कैसे पहुंचाई तुम्ने उर्श है ? मैंने गन नहीं पहुंचाई, वो खुद लेने आया था संतोष उसे छैला के पास लेकर आया था संतोष, कोई है? सर, जेला कोच नहीं मने. जेला को माफ कर दो, सर. हठ्यार का थंदा करता है, और माफ मानता है? मताता हूं, सर! सारूंके? तु मच्छर का कौन जूस रहे! ये तारीका बता रही थी. हुआ, अपनोंने शिखायत किये ना? नहीं… Yes bagus, और जूस रहा था मच्छर का खुन चूस रहा मच्छर का पता चला क्या? मच्छर से खुनी का पता? मतलब मच्छर के ँढर अभी भी खुन ही? को यह मच्छर गौवन में फस्क करके मर जरूर गया था लेकिन इसके अंदर जो खून था वो वैक्यूम की वज़े से बचा रहे है आज सर लेकिन इससे खूनी का उपता कैसे चला? इस मच्छर ने सैप में फ्सकर मरने से पहले जिसका खून चूसा था वो खून खूनी का था फिर वो खून लाश का भी तो हो सकता? नहीं सचिन, लाश का दियने और उस मच्छर से मिले खून का दियने, मैच नहीं करता, इसलिए खून, खूनी का ही है और एक बात, बस, इस मच्छर के खून में हमें सिकल सेल एनिया के रक्षिन दिखाए दिए हैं, जब कि लाश के खून ने ऐसा नहीं है सिकल सेल्स? हूं, सिकल सेल, मैं बताता हूँ क्या है, सिकल सेल एमिया के मरीज के, रेड़ ब्लोड कारपसल, लाल रख्ट कोशि काई, गोल नहीं रहती है। वह ऐसी हो जाती है। यह देखो, इस तरह以上 कि, यह सिकल सेल एमिया के रेड़ ब्लोड सेल्स हैं, और यह नॉर्मल रेड़ बड़ सेल्स है। सही मात्रा में ऑक्सिजन न मिलने की वज़े से रेड़ बड़ सेल्स सिकुड जाते हैं। ऐसे मरीज को जोइंट्स में पेंड रहने लगता है और उसे फेपड़ की बीमारी होती है। तो फिर यह आदमी जरूर हॉस्पिटल के चक्कर काटता होगा। जरूर बॉस और एक बात यह बहुत रेर डिजीज है। और किसे को नहीं होती है भीमारी है। पर तो सर इसे पकड़ना असान हो गया। बिल्कुल सजिन। बजासपास के जितनी भी हॉस्पिरल्स है, सब में जाकर के पता करो। इसे कितने मरीज हैं जो सिकल सेल अनिमिया का इलाज करवा रहे हैं। आपको? संतोश हाँ मैं संतोश ही हूँ। काम क्या है? अरे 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 आप लोग कौन है? क्या कर रहे हैं? वहले हैं आपनी इज्जत है वहीं। इसे बेटा करने के लिए तो बहुत कुछ कर सकते हैं। फिलाल तु यह बता, तरुन को जानता है? किसी किसी तरुन को मैं नहीं जानता हूँ। अबे चुप-चाप से बता, वना यह हीमान ख़े ना सामने तू? पंकज इसे सरीए पंकज का इडिया भी बहुत अच्छा है उठाने वाला है बचाओ! मुझे चोड़ दो! ने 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 बचोड़ना तीरे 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 उठादो मुझे तीरे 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 तरुन का एट्रेस बताओ तभी छोड़ेंगे हम अगर तरुन का एड्रेस मालून नही तो तुमारा अगला एड्रेस होगा हॉस्पिटल और फिर हमारा जेल बताओ जली बताओ जली बताताओ साब साब बताओ जली तुमारा जो अगरी मगान जाब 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 इन एक का राना जाए जाब साब साब अबेग बिखकोमना एंस्वा जाए साब साब का शीना, शीना तुमने तु मुझे डराई दिया था मैं इतनी क्या बुरी लग रहे हूँ कि मुझे देखकर तुम डर गए नहीं, नहीं, मैं तुम्हारी शकल देखकर नहीं डरा तुम इतने जोर-जोर से दर्वाजा खट-खटा रही थी ना तो बस उस हट-बड़ाट से मैं डर गया वो क्या है ना तरुन, मैं तुम से इतना प्यार करती हूँ न, बस इसलिए शीना, तुम्हें किसने बताया कि मैं यहाँ पर हूँ तरुन, मेरा सचचा प्यार यहां कीछ लाया मैं तुम से मिलना चाहती थी न, इसलिए शेना, तुम मुझे समझ नहीं रही हो पता है तुम्हें प्रॉब्ल्म के है, कि तुम मुझे नहीं समझते हो अच्छली न, तुम मेरा ज़बात को समझ नहीं नहीं चाते मतलब यह केवा जम्ये आया था है, मंनोसाuest जी में आप लन कार्ट आया था है मेरे प्यार से कोई मतलब ही नहीं है कि मुझे यां पे कॉन लाया था ये ये लाया था मुझे यां पे संतोष ओड़ क्या हो गया है तुझे वह तो इतना सोच हूँ ओड़ गया से तो इसे ही, आ, तरसल क्या है ना, मुझे मार खान का सोग चराया हुआ था, मुझे रास्ते में एक लंबा चवडा पहलवान मिल गया, हाथ जोड के बिंती की महने उनसे, कि भाया पहलवान, आज मुझे मार खान का सोग चराया हुआ है, मुझे मारो, पहलवान ने का ऐसा, त हाई, पहलवान लपक्या हमारी बिंती मान गया पिर्डियादी शूम, हाँ, लगदी शूम, हाँ, वह मारा भाई, भाई तु जापा रहा है अरे भाई, हम जाँ नहीं रहे, हम तो लेजाया जाँ रहा हा भाई क्या? तुम को नहीं? अभी जो पहलवान की बात नहीं कर रहे थे, वही है, भाई याए क्या? अभी चौकने की जरुद नहीं है तेरा मार खाने का शौक, मैं पुरा करूँगा नहीं नहीं सर, मुझे मारवार खाने का पर शौक नहीं है मार खाने का शौक नहीं, जान से मारने का शौक है ना और यही शौक पुरा करने के लिए तुमने मेनका को मार डाला क्या?! मतलब तुमने खून किया है? मतलब यह तुम एक बुरे आशिक होने के साथ साथ एक खूनी भी हो ओ गाड़, मेरी तो जिन्दगी स्पॉयल हो गई नहीं, सुनो तो सही शुट आप अब चुप चाप हमारे सवालों का जवाब दे वरना अगला थपड मेरा पड़ेगा नहीं, सब मारी हमत मुझे, मैं सब को सेज मताताँ मेनका का खून मैं नहीं किया जूट, तरुन ने मेनका का खून नहीं किया या तरुन ने सब के सामने कुबूल किया है तरुन के देखो बस, मैं उस सच्चाए की बात कर रहा हूँ जो मच्छर ने मुझे बताई है फिर तु मच्छर को लेकी शुरू हो गए बस, सौ बात की एक बात तरुन का ब्लड रूफ है O-Positive और मच्छर में जो खून मिला है उसका ब्लड रूफ है A-B-Positive तो साफ है न, तरुन ने खून नहीं किया तो फिर तरुन ने जूट क्यों बोला क्यों और फिर खूनी कौन है सर सखूनी कौन है वो यह रिपोर्ट बता सकती है शहर के सारे सिकल सिल एनमिया पेशिंस की यह डीटेल रिपोर्ट है और इतने सारे पेशिंस में यह एक ही फीमेल है जिसका ब्लड ग्रूफ है A-B-Positive और जिसके डीटेल्स उस मच्छर के मिले खून से नाच होते है निधी यह निधी नाम कुछ सुना सुना सा लगता है निधी पता लगाना पड़ेगा किस हॉस्पिटल में इलाज हो रहा है इसका अब यह उस निधी के आने का वक्त हो गया यहीं से डॉक्तर राकेश के कवन पर नजा रखने है है Excuse me? Dr. Rakesh? जी, रूम नंबर 7 Okay डॉक्तर राकेश के केवन के सामने एक लड़की है तो कोई यह निधी तो नहीं है यह निधी है निधी तो यह है निधी यह नहीं हो सकता सर सर यह तो मैंका है निधी नहीं है क्या बक्वास कर रहे हो तुम यह मिनका कैसे हो सकती है सर मैं बक्वास नहीं का रहा हूँ आप मेरा यकीन कीजिए यह मैंका ही है क्या मेनिका अपनी घर में नोकरा नी बंद कर काम कर रही थी? अबर ये मेनिका मेड बंद कर रह रही थी तो जिसका कंकान मेला पर वो कौन है? सर, मेरा यकीन कीजिए ये मेन का ही है मैंने मैंने इसे अपने हाथों से गॉली मारी है, सर जजी पर नहीं हो सेस्टी से अरे, समलो अरे, जो से लिगे जो इसली जो ज़ब लगे श्मेली के खोशिश करो, जल्दी से जल्दी जल्दी अच्छा हुआ सर, हम लोग हस्पिटल में यही पे बेहोश हुआ है, यही पे एड्मिट करवा देते जाओ जन्दी काम नहीं है इसलिए डॉक्टर राकिष को हमने कहे दिया है कि वो नीजी को कहे कि किसी अपने को साथ में लेकर रहा है देखो मैं तो बस रही सलास दे सकता हूँ कि तुम किसी अपने को यह बुला लो लेकिन डॉक्टर अरे देखो तो अब हम तुम्हें अद्मेट करने में बहुत देरी नहीं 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 गा सकते अरे भाई बहुत सारी फॉर्मलिटी जोंगी और साथ में तुम्हारा ख्याल रखने के लिए और तो कहीं चाहिए इसलिए मैं कहता हूँ कि तुम किसी अपने को यह बुला लो पर पर नूम नंबर सेवन के रहे? राइड लेगे, पर्स्ट राइड. यह? अब कुण लेगे? मैं! मैं सरीं की सेक्रेटरी हुँ. तो तीरज की सेक्रेटरी हैं? समतलब ये सब मिले हुआ है यह अपने हाथ से निकल लिने पाए सियाइडी निधी भागो हे रुप हे निक्टा नहीं है हे निक्टा नहीं है ही आप आप यह भी अपने अपने इतने बादे बादे वस्पिटेम में लाइडा से आपए इतने बड़े हॉस्पिटेम्ने लाइड्स है ना सकती है इम्मर्जंशी पेसिन को खाता है यह जप्राइडर तो आपना चाहिए अजया? अझे, सेख्यूरीटी, मेंच स्विच्छ का या, मेंच स्विच्छ उस तरप पर, आई जोलो, दिकाउधल टी कर दो स्वाद़ी चुख। झाल! झाल! झाल, पुझी! प्रप्राइब। हम नहीं मारे उसे, हम नहीं उसका गूण किया है क्यों, क्यों मारा? बदला लेने के लिए केसा बदला? जरुन और नीरत से हमारे जिन्दगी खराब करने का बदला उन्नोरे ने मिलकर हमसे हमारे सब कुछ चील लिया उसका बदला एक तीर से दो निशाने, मेंका कखोन करके हमने धीरज और तरुन के ऊपर उस खोन का इल्जाम डाल दिया और वो गोली? गोली कहा गई, जे तो में लगी थी? वो नेकली गोली थी मैंने गन से निकाल कर गोली चेंज कर दी थी? तुम दोनों ने बदला लेने के लिए मेंका और धीरज को अलग कर दिया और फिर निदी तुम मेंका बनकर तरुन को बेवकूब बनाने लगी तुम्हारा प्लान ये था कि तुम्हें मेंका समझ कर तुम पर गोली चला दे तुम्हें क्या लगा? दीरे और जोग तुम लोग का राज कभी कुलेगा नहीं? राज नहीं कुल सकता दा, सेर क्योंकि नोग इंडूसरे को जानते ही नहीं थे सारे राजे एक ना एक दिन खुली जाया करते हैं कोशिश तो तुमने बहुत की थी कि मेनका की लाश मिल जाया और धीरज फज जाया पर ऐसा हुआ नहीं और इसलिए तुमने मेनका की खुपड़ी निकाल कर बाहर रख दी ताकि किसी की नदर उस पर पढ़ जाया और देरोज और तरुन पकड़ जाया इतना दिमाग चलाया बहुत साजी सरची पर एक बात भूल गए तुम भूल गए इंसाफ नाम की भी एक चीज होती है जो अपना रास्ता टून लेती है मुझरिन तक पहुचने का कानून तुम्हें कभी माफ नहीं करेगा कड़ी से कड़ी सजा मिलेगी तुम्हें शायद पासी होगी झाल गए तुम्हें च्प्राइब तुम्हें